प्राप्त है और इसके साथ साथ सीबीआई भी कुछ इन्वेस्टिगेशन में मदद कर सकती है। एक अप्रोच टॉप टू बॉटम और बॉटम टू टॉप अप्रोच पूरे तंत्र के सामने हमने करना पड़ेगा, तभी जाकर हमें सफलता मिलेगी। एंटी नारकोटिक्स टास्क फोर्स का जब हमने सर्कुलर करा तब हमें मालूम नहीं था कि राज्यों का इतना सहयोग मिलेगा। आज मैं संतोष व्यक्त करना चाहता हूं, कुछ ही रिमाइंडर के अंदर सभी राज्यों ने आज एंटी नारकोटिक्स टास्क फोर्स का गठन कर दिया है और आज इसके सभी प्रमुखों का पहला सम्मेलन हो रहा है। हमारे लिए बहुत आनंद और सफलता का विषय है। एंटी नारकोटिक्स टास्क फोर्स का और इस कॉन्फ्रेंस का प्रमुख उद्देश्य है सॉल्यूशन ओरिएंटेड थिंकिंग। इस समस्या का समाधान क्या हो सकता है, इसके जितने भी पहलू है, दरियाई तस्करी है, डार्क नेट है, इसके आर्थिक पहलू है, प्रोसिक्यूशन है, एफएसएल है, जितने भी डायमेंशन इसके हैं, ये जांच का, ये लड़ाई के सामाजिक समरसता विभाग को इन्वॉल्व करना है, हेल्थ डिपार्टमेंट को इन्वॉल्व करना है, राजस्व विभाग और कस्टम को इन्वॉल्व करना है, हमने कोस्ट गार्ड और नेवी के साथ कोऑर्डिनेशन करना है, पोर्ट अथॉरिटी के साथ कोऑर्डिनेशन करना है। ये सभी एजेंसी अगर एक मंच पर आकर चिंतन और मनन करती है तभी इसके रास्ते निकल सकते हैं। और इसलिए भारत सरकार ने संयुक्त समन्वय समिति भी बनाई है, जेसीसी इसका एक उपाय है। और मैं इतना जरूर कहना चाहता हूं कि आप सभी ने जो डेटाबेस वेब पोर्टल बनाया है एनसीबी ने, एनकोड पोर्टल और निदान और भी बनाए हैं, प्रोसिक्यूशन के लिए भी बनाए, ये सारे पोर्टल का उपयोग करना चाहिए। आज जब सभी राज्यों के एंटी ड्रग टास्क फोर्स के अध्यक्ष यहां पर है, तब मैं जरूर कहना चाहूंगा कि हमारे पास दो कड़े शस्त्र इस कानून के अंदर है, एक पीट एनडीपीएस और एक संपत्ति को जब्त करना। और जैसा मैंने कहा कि जो ड्रग के कारोबारी है, जो व्यापारी है, इसके सामने रूथलेस अप्रोच के साथ कड़ी से कड़ी कार्रवाई करते हुए हमने नहीं रुकना चाहिए। अगर ये करते हैं तभी जाकर इस लड़ाई को गति मिलेगी और लोग इस लड़ाई में आने से पहले अपने आप को हजार बार सोचेंगे। जो लोगों को आदत पड़ती है ड्रग लेने की, वो तो विक्टिम है, मगर जो पैसों के लिए युवा धन को बर्बाद करते हैं, पैसों के लिए नेशनल सिक्योरिटी को कॉम्प्रोमाइज करते हैं, पैसों के लिए देश के अर्थतंत्र को खोखला करते हैं, इनके प्रति हमारा रूथलेस अप्रोच होना चाहिए। निर्दयता के साथ, निर्ममता के साथ पीट एनडीपीएस और इसके साथ साथ संपत्ति को जब्त करने का, कुर्क करने के जो प्रावधान है, इसका उपयोग हमने करना चाहिए और आगे बढ़ना चाहिए। डार्क वेब और क्रिप्टो करेंसी के उपयोग के लिए सेंट्रल एजेंसियों के साथ आप जरूर संपर्क में रहिए। हमारी भारत सरकार की सभी एजेंसियां तत्पर रहेगी आपकी क्वेरी में आपकी सहायता करने के लिए। और इसके साथ साथ ब्लॉकचेन विश्लेषण, मैप इंटेलिजेंस और डिजिटल फॉरेंसिक, इस सभी आधुनिक तकनीकों का उपयोग करने के लिए भी मेरा आप सभी से आग्रह है, नेशनल फॉरेंसिक साइंस यूनिवर्सिटी के संपर्क में रहिए। नेशनल फॉरेंसिक साइंस यूनिवर्सिटी इस क्षेत्र में बहुत आगे बढ़ चुकी है। अगर हम ब्लॉकचेन विश्लेषण, मैप इंटेलिजेंस और डिजिटल फॉरेंसिक्स के लिए ढंग से काम करते हैं तो ये लड़ाई में हम कारोबार करने वालों से दो कदम अपने आप को आगे पाएंगे, पीछे नहीं पाएंगे। और इसके लिए हमने सहायता लेनी होगी इसकी एक्सपर्ट एजेंसियों की, जो भारत सरकार की भी है, कुछ वित्त विभाग की भी है, राज्य सरकारों की भी है। सबने मिलकर इस लड़ाई को हमने आगे बढ़ाना होगा। एक यहाँ पर विनिष्टीकरण के लिए पर मैं भार देना चाहता हूं, क्योंकि जब तक ड्रग को इसकी उचित फॉर्मेलिटी कर कर, कानूनी प्रक्रिया कर कर विनिष्ट करने की प्रक्रिया हम नहीं करते हैं, ये करप्शन के कारण रोटेट होने का भी भय है। और विनिष्टीकरण के कार्यक्रम सार्वजनिक करिए, जिससे सामाजिक चेतना को जागृत करने के लिए भी हमें बहुत फायदा होगा। इसके साथ साथ सभी राज्यों ने एनडीपीएस कोर्ट और फास्ट ट्रैक कोर्ट को स्थापित करने के लिए राज्य की हाईकोर्टों का भी संपर्क करना चाहिए। राज्य सरकार के माध्यम से राज्य की हाईकोर्ट को संपर्क कर अगर स्पेशल कोर्ट आप बनाएंगे, फास्ट ट्रैक कोर्ट बनाएंगे, एक तो केस का निपटान बहुत अच्छे से होगा, दूसरा हाईकोर्ट भी इसके अंदर केस की संवेदनशीलता, विषय की संवेदनशीलता को सब देखते हुए अगर जज साहब रखते हैं तो आपको प्रोसिक्यूशन में भी काफी सरलता रहेगी। केंद्रीय निधियों का उपयोग और राज्य जो पुलिस आधुनिकीकरण के लिए और एफएसएल के अपग्रेडेशन के लिए जो निधि आती है, मेरा आपसे आग्रह है, आपके प्रमुख सचिव गुरु और मुख्य सचिव के साथ चर्चा कर कर, जरूरत पड़े तो मुख्यमंत्री जी से चर्चा कर कर एफएसएल के अपग्रेडेशन के अंदर आप नार्को रिलेटेड एफएसएल फैसिलिटी का अपग्रेडेशन जरूर कराइए। ये हमारी प्रायोरिटी होनी चाहिए। राज्यों ने इसमें इनिशिएटिव लेना चाहिए। संसाधन तो है, मगर संसाधन के उपयोग में हम हमारी प्रायोरिटी तय करें और इसमें नारकोटिक्स की प्रायोरिटी करनी चाहिए। और जो वाणिज्यिक मात्रा में एनडीपीएस के मामले हैं, इसकी वित्तीय जांच करने में भी ईडी और बाकी एजेंसियों को केस रिफर, आपका केस आपके पास ही रहेगा, परंतु अन्य कानूनों में जो केस बनते हैं वो रेफर करने से वो लोग भी केस रजिस्टर कर कर एक अलग से कार्यवाही करेंगे, तो और शिकंजा हमारा मजबूत होगा। और हमारा जोर, जैसा मैंने आगे कहा, संपूर्ण नेटवर्क को ध्वस्त करने के लिए होगा। और हमारे अपने आप को सकारात्मक सोच के व्यक्ति रखने के लिए, नागरिक रखने के लिए पुनर्वसन और जन जागरूकता अभियान से भी अपने आप को जोड़ना पड़ेगा। आप सिर्फ पकड़ने के काम में लगे रहेंगे तो सकारात्मक धीरे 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 नष्ट हो जाती है। अगर हम पुनर्वसन, जो आदत जिनको पड़ गई है, समाज कल्याण विभाग के कैंप्स के अंदर इसको एक बार ड्रग फ्री व्यक्ति बनाना और इसके साथ साथ जन जागरण में अगर हम अपने आप को जोड़ेंगे तो इसके लिए बहुत फायदा होगा। मेरे कुछ सुझाव है। पुलिस टेक्नोलॉजी मिशन के अंतर्गत जो भारत सरकार सुविधाएं देने जाएगी आगे आगे के समय में, इसमें आप जरूर आपके राज्य में के अंदर टॉप मोस्ट प्रायोरिटी में नारकोटिक्स को रखाइए। दूसरा, कम्युनिटी के लिए जागरूकता का भी करिए। एनकोड की चारों मीटिंगें, दो मीटिंग केंद्रीय स्तर पर करनी है, दो राज्य स्तर पर। एक राज्य स्तरीय एनकोड की मीटिंग है और एक जिला स्तरीय है। इसमें सबसे जरूरी मीटिंग जिला स्तरीय एनकोड की मीटिंग है। अगर जिले के एसपी के यहां एक डीआईएसपी हेडक्वार्टर एक्सक्लूसिव विषय को लेकर बैठता है तो मैं आपको विश्वास दिलाता हूं बहुत जल्दी से एक 600 लोग अगर इस देश में इस विषय को पकड़ कर चलते हैं तो हम बहुत जल्दी से इस विषय पर अपनी महारत हासिल करेंगे, ग्रिप प्राप्त कर लेंगे। तो जिला स्तरीय एनकोड मीटिंग और राज्य स्तरीय एनकोड मीटिंग भी हो। हमारे एनसीबी के डीजी प्रधान साहब बहुत प्रसन्न थे कि बहुत सारे आंकड़े हैं, मगर उन्होंने शून्य वाली जगह देखी नहीं है, दो वाली जगह देखी नहीं है, एक वाली जगह देखी नहीं है। कुछ राज्यों में 50 से ज्यादा होने से हमें हर्षित नहीं होना चाहिए।
जैसा मैंने कहा, हर राज्य का एक समान प्रयास होना चाहिए और यहां बैठे हुए सभी राज्यों के प्रमुखों की जिम्मेदारी है कि जिला स्तर की मीटिंगें हो। केंद्रीकृत एनकोड पोर्टल को इसके अंदर सारी इंफॉर्मेशन को अगर आप अपलोड कर देते हैं तो नॉलेज मैनेजमेंट सिस्टम के रूप में ये सभी को सहायता करेगा। अंतर्राष्ट्रीय मादक पदार्थों की तस्करी का जो नेटवर्क है उस तक हमारी जांच जरूर जानी चाहिए और वो नेटवर्क के हमारे राज्य के हिस्से को नष्ट करने का, नष्ट करने की जिम्मेदारी आप सभी जो प्रमुख मेरे सामने बैठे हैं इसकी है। अगर राज्य सरकारें भी जेसीसी संयुक्त समन्वय समिति बनाती है तो इसका निश्चित रूप से फायदा होगा और निदान जो पोर्टल है इसका भी आप जरूर उपयोग करिए, इससे आपके इन्वेस्टिगेशन और प्रोसिक्यूशन दोनों में आपको फायदा होगा। ड्रग नेटवर्क चार्ट एक जिले का और एक राज्य का जरूर बनाना चाहिए। जब तक ड्रग नेटवर्क चार्ट नहीं बनता है, हमारी समस्या कितनी विस्तृत रूप से फैली हुई है और हमें लड़ाई कहां कंसंट्रेट करनी है ये मालूम ही नहीं पड़ेगा। सिर्फ परिपत्रों से चलेगा। लड़ाई परिपत्रों से नहीं होती है, मन की जिल से होती है, जुनून से होती है। हमारे परिश्रम की पराकाष्ठा से लड़ाई जीती जा सकती है, परिपत्रों से लड़ाई नहीं जीती जा सकती। परिपत्र तो व्यवस्था खड़ी करते हैं, व्यवस्था को सफलता में बदलने के लिए इसके साथ हमारी संवेदना जोड़नी पड़ती है। तो मेरा स्पष्ट मानना है कि ड्रग नेटवर्क चार्ट आप जब तक नहीं बनाएंगे, आपको किस क्षेत्र में कितना मजबूती से काम करना है वो आपको नहीं होगा। फिर से एक बार एनडीपीएस के जो कठोर प्रावधान है इसके उपयोग के लिए मैं आपको और फाइनेंशियल इन्वेस्टिगेशन के उपयोग, इन्वेस्टिगेशन में एजेंसियों के उपयोग के लिए जरूर आग्रह करना चाहूंगा। नार्को कैनाइन पूल के उपयोग के लिए और इसमें आपको जो सहायता चाहिए इसके लिए जरूर आप हमारे डीजी एनसीबी का संपर्क कर सकते हैं। समुद्री मार्ग से तस्करी रोकने हेतु आज एक विषय भी है, आपका पहला विषय है। इसके अंदर समुद्री किनारे के राज्य हैं, उन्होंने बहुत अच्छा तालमेल केंद्र की एजेंसियों के साथ और वहां की स्थानीय जनता के साथ बढ़ाना पड़ेगा। जब तक ये तालमेल नहीं बढ़ता हम आगे नहीं बढ़ सकते। मित्रों, अवैध
खेती को रोकने के लिए भी जहां जहां खेती होती है, विशेषकर मध्य प्रदेश, राजस्थान का एक हिस्सा है, मेरे राज्य गुजरात के भी एक हिस्से में दो जिलों में होती है, नॉर्थ ईस्ट में होती है।
सभी राज्यों में अवैध खेती को नष्ट करने के लिए भी हमने काम करना बहुत अच्छा एक नारकोटिक्स प्रशिक्षण मॉड्यूल्स जो एनसीबी ने तैयार किया है, इसको भी हमने आगे बढ़ाना पड़ेगा।
परिणाम आया है।
मित्रों, मैं इतना ही कहना चाहता हूं कि एक बार अगर सोचते हैं तो लड़ाई बहुत कठिन लगती है, मगर आयोजन कर कर लड़ने लगते हैं तो जीतने के रास्ते पर बहुत जल्दी पहुंच जाते हैं। मेरा अनेक लड़ाइयों में मेरा व्यक्तिगत अनुभव है, लड़ाई कठोर जरूर है, अंतर्राष्ट्रीय अपराध है, हम जानते हैं अंतर्राष्ट्रीय अपराध है, डार्क नेट का उपयोग हो रहा है, इसके साथ साथ अंतर्राष्ट्रीय हवाला कारोबार का उपयोग हो रहा है और ढेर सारी तकनीक का उपयोग हो रहा है, सीमाओं का उपयोग हो रहा है, पोर्ट का उपयोग हो रहा है। विस्तृत लड़ाई है, मैं जानता हूं, परंतु ये जीतने जैसी लड़ाई है। अगर हम सब इस सभागार में जो लोग हैं एक बार संकल्प कर लेते हैं कि हम मोदी जी का जो लक्ष्य है 2047 में भारत को नशा मुक्त बनाना, जब आजादी की शताब्दी होगी तब हमारी पीढ़ी आने वाली पीढ़ी को क्या भेंट दे सकती है, तो हमारी पीढ़ी आने वाली पीढ़ी को नशा मुक्त समाज की भेंट दे सकती है, वो सबसे अनमोल हो सकती है। और हमने इस काम के लिए ईश्वर ने आप लोगों को लगाया है, इस काम को हम सब मिलकर मन से करें और ये लड़ाई को जीते। फिर से एक बार मैं टीम इंडिया और होल ऑफ गवर्नमेंट अप्रोच, ये दो विषय पर जरूर भार रखना चाहूंगा। और मैं आशा करता हूं कि यहां से आप ऊर्जावान और संकल्पित होकर जाइए इस लड़ाई के खिलाफ लड़ने के लिए। बहुत अच्छे नतीजे मिले हैं। अगर 5 साल इसी तीव्रता के साथ, क्योंकि अब हमारी टोली बड़ी हुई है, मैं जब मंत्री बना तब ये टोली इतनी बड़ी नहीं थी, छुटपुट छुटपुट काम होता था, कोऑर्डिनेटेड वे में काम नहीं होता था। आज कोऑर्डिनेटेड वे में काम हो रहा है। एनसीबी ने भी अच्छी लीड ली है और इतने सारे राज्यों में इसके अध्यक्ष बन चुके, एक स्पेसिफिक रिस्पॉन्सिबिलिटी तय हुई। तो ये टीम का रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि हम भारत को नशा मुक्त बनाए। यही मेरा आप सभी से मन से अनुरोध है और आप सब एक साथ हम सब लड़ेंगे, आप भी इसमें साथ देंगे, ऐसे भरोसे के साथ मेरी बात को समाप्त करता हूं और विश्वास व्यक्त करता हूं कि 2037 में नई पीढ़ी को हम नशा मुक्त भारत का जरूर उपहार देंगे। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। वंदे मातरम, भारत माता की जय।